Hello friends, welcome to geology aspirant YouTube channel. So आज हम डिस्कस करेंगे difference between cleavage and fracture. Actually ये मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट का कन्फ्यूजन भी रहता है क्योंकि cleavage fracture कहीं ना कहीं सेम टाइप का दिखता है, तो इन दोनों में डिस्टिंग्विश कैसे करें। इससे पहले भी मैंने cleavage और fracture में ये चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन किया था, बट मैं सोचा फिर भी एक कंबाइन करके ये दोनों के अंदर डिफरेंस बता दिया जाए ताकि जब भी आपके अंदर कन्फ्यूजन आए तो आप ये वीडियो देख के मैं भी क्लियर हो सकते हैं। इसीलिए मैं सोचा कि इस तरीके का एक वीडियो लाया जाए। तो चलिए फिर समझते हैं cleavage और fracture में मेन डिफरेंस क्या है, ठीक है। How to differentiate between cleavage and fracture. तो आप, मैं ऐसा कंसिडर करता हूँ आप सभी को cleavage और fracture क्या है ये पता है। अगर ये चीज़ आपको नहीं पता तो आप पहले ये दोनों के ऊपर अपना कंसेप्ट को बिल्ड कीजिए, देन उसके बाद आप अगर ये वीडियो को देखते हो तो इजीली आपको समझ में आएगा। क्योंकि यहाँ पर cleavage वगैरह को मैं एक्सप्लेन करने को नहीं जाऊँगा या फिर fracture वगैरह को, सिर्फ इनके दोनों, इन दोनों के बीच में डिफरेंस मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो cleavage का सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट पॉइंट। यहाँ पर क्या होगा, मिनरल दोनों में हमें क्या करना है, हमारा मेन एम क्या है cleavage और fracture के अंदर mineral को हमें ब्रेक करना है स्मॉल पार्ट में, स्मॉल चंक्स में, स्मॉल टुकड़े में हमें ब्रेक डाउन करना है mineral को। बट ब्रेक डाउन करने का जो स्टाइल रहेगा, जो नज़रिया रहेगा, वो डिफरेंट रहेगा दोनों में। क्या क्या रहेगा चलिए फिर देखते हैं। cleavage क्या होगा, mineral splits apart with a smooth surface. तो यहाँ पर हम इसको स्प्लिट करेंगे एक दूसरे से, मतलब तोड़ेंगे mineral को with a smooth surface in certain direction. कोई भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही हम उसको तोड़ेंगे और विथ ए स्मूथ सरफेस। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम स्प्लिट कर रहे थे mineral को, इजीली हम ब्रेक डाउन कर रहे थे। स्प्लिट का मतलब ये इजीली आप ब्रेक डाउन कर सको या फिर फ्लेक्स के टाइप में उसको निकाल सको, ठीक है। But in case of fracture यहाँ पर हम क्या करेंगे, mineral break in a direction other than that of cleavage. तो cleavage को छोड़ के कोई भी अदर डायरेक्शन में आप उसको अगर ब्रेक करते हो तो उसी को ही हम बोल रहे हैं fracture. यही है उसका डेफिनेशन। आई होप आपको क्लियर आइडिया आ गया होगा। तो cleavage क्या है, हम सबसे पहली बात तो cleavage में mineral को स्प्लिट करते हैं, तोड़ते हैं, ठीक है, with a smooth surface. And fracture में क्या है, यहाँ पर भी हम तोड़ेंगे but other than any direction, ठीक है, अदर देन cleavage, ठीक है, cleavage को छोड़ के कोई भी अदर डायरेक्शन में हम उसको तोड़ेंगे। देन नेक्स्ट पॉइंट क्या है, mineral break along its plane of weakness. तो यहाँ पर हम जब भी इसको तोड़ते हैं इन केस ऑफ cleavage, तो हम एक उसका प्लेन ऑफ वीकनेस खोजते हैं और वीक बॉन्डिंग खोजते हैं, उसके अलोंग ही हम इसको तोड़ते हैं, ठीक है, in case of cleavage. But in case of fracture हम क्या करेंगे, there is no plane of weakness. तो यहाँ पर जब हम तोड़ेंगे mineral को, यहाँ पर हम प्लेन ऑफ वीकनेस को सर्च ही नहीं करेंगे, रेंडमली हमें जहाँ से मन हुआ वहाँ से तोड़ेंगे, तभी जाके हम उसको fracture बोल सकते हैं। और यहाँ पर आफ्टर दैट ब्रेकिंग जो आपको मतलब सरफेस मिलता है वो सरफेस बहुत स्मूथ एंड फ्लैट रहेगा in case of cleavage, but in case of fracture rough रहेगा, जाग्ड रहेगा, ठीक है, और फ्लैट और कर्व। ये फ्लैट भी रह सकता है, कर्व भी रह सकता है, इसका कंडीशन क्योंकि हमने देखा था you have concoidal fracture too, जो कि कर्व मतलब सरफेस देता है, इवन अनइवन वाले क्या फ्लैट सरफेस देता है। तो सरफेस यहाँ पर फ्लैट भी हो सकता है, कर्व भी हो सकता है, बट एक चीज़ जो यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट है, रफ एंड जाग्ड सरफेस। तो यहाँ पर जो सरफेस मिलेगा रफ वगैरह सरफेस रहेगा, but in case of cleavage यहाँ पर always you get smooth and flat surface, ठीक है।
और cleavage को आप एक्सप्लेन करने के लिए कुछ टर्म्स यूज करते हो, like one set of cleavage, two set cleavage, three set cleavage, ये सब हमने देखा था। वन सेट cleavage क्या है, टू सेट cleavage क्या है, थ्री सेट cleavage क्या है। Then you have cubic cleavage, octahedral cleavage, dodecahedral cleavage. Octahedral cleavage कौन दिखाता है? फ्लोराइट, डायमंड, ठीक है। डोडेकाहेड्रल ये भी एक टाइप का cleavage है, स्पाइलराइट दिखाता है। एंड prismatic cleavage, जो prismatic cleavage कौन दिखा, पायरोक्सिन, एम्फीबोल वगैरह ये cleavage दिखाता है। तो cleavage को ये टर्म्स के मदद से हम एक्सप्लेन करते हैं। But whenever we are going to explain fracture then you have to use concoidal, even, uneven, hackly, splintery, ये टर्म आपको यूज करना पड़ेगा। तो आई होप आपको एक क्लियर आइडिया आ गया होगा कि दोनों के अंदर मेन डिफरेंस क्या है। फिर भी अगर डिफरेंस पता नहीं चलता या फिर कन्फ्यूजन रह गया तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। And thank you for watching.